अखिलेश-माया ने भीड़ से जोड़ा भावनात्मक रिश्ता। दोस्तों, अगर आप चाहते मायावती देश की प्रधानमंत्री बने तो इस वीडियो को लाइक करें और वीडियो पूरा देखें। यहीं पास में मैदान है जो अमूमन खाली रहता था, शनिवार को खचाखच भरा था। मौका था Gathbandhan की जनसभा का। उत्साहित भीड़ को नेताओं ने भावनात्मक रिश्तों से मजबूती देने की कोशिश की। बसपा सुप्रीमो मायावती और सपा अध्यक्ष Akhilesh Yadav तक ने भावुक होते हुए अपने रिश्ते बयां किए। मायावती ने जहां बिलसी विधानसभा से चुनाव लड़कर जीत की याद ताज़ा करते हुए कहा कि यहां के लोगों ने उन्हें विधानसभा तक भेजा है, वहीं Akhilesh Yadav ने बदायूं को अपने पिता की कर्मभूमि के तौर पर याद किया। इससे पहले सपा बसपा Gathbandhan प्रत्याशी सांसद धर्मेंद्र यादव ने जनता से मिले प्रेम का जिक्र किया। बोले, दस साल पहले यहां के लोग नेताजी यानी मुलायम सिंह यादव से उन्हें मांग कर लाए थे। बदायूं वालों के लिए यह पहला मौका था जब मायावती और Akhilesh Yadav को एक मंच पर देखा। इन्हें सुनने की ललक भदिखी। धूप से बेपरवाह भीड़ मैदान में जुटती रही। हालांकि जनता के लिए वहां कई पंडाल लगे थे, लेकिन भीड़ के सामने वे पंडाल छोटे पड़ गए। दोपहर करीब दो बजकर अट्ठावन मिनट बजे बसपा सुप्रीमो ने भाषण शुरू किया। कहा, भीड़ के जबरदस्त जोश को देखकर लग रहा नमो नमो वाले आ रहे हैं, जय भीम वाले आ रहे हैं। अगले ही पल उन्होंने बदायूं की सरजमी का इतिहास बताते हुए कहा कि यहां से उनका भावनात्मक रिश्ता जुड़ा है। वैसे ही अब लोग Gathbandhan प्रत्याशी को भी वही स्नेह देंगे। Akhilesh Yadav ने भी इस जमीन को अपने पिता की कर्मभूमि बताते हुए जनता को रिझाने की हर संभव कोशिश की। भावुक होते हुए जब सहयोग मांगा तो सभी ने हाथ हिलाकर उनका अभिवादन किया। सांसद धर्मेंद्र यादव ने कहा कि 10 साल पहले यहां की राजनीति में कुछ मोड़ आने वाला था। इसी बीच पूर्व मंत्री बनवारी सिंह यादव समेत यहां के तमाम लोग सैफई पहुंचे थे। उन्होंने सपा संरक्षक मुलायम सिंह से उनको मांगा था। उस वक्त उनका मुकाबला यहां गुंडे और माफिया से हुआ, लेकिन जनता ने उनके सिर पर जीत का सेहरा बांधा और दूसरे चुनाव में भी विरोधियों की आंधी में यहां जीते थे। अब फिर से वे उन्हीं रिश्तों की बदौलत जनता के बीच हैं। सुरक्षा घेरा टूटा, ब्लैक कमांडो ने संभाला मोर्चा। जासन स्टेज से लेकर भीड़ के बीच जो सुरक्षा घेरा बना था वह भीड़ के उत्साह के सामने धाराशायी हो गया। भाषण के दौरान कुछ युवा नारेबाजी करते हुए उस घेरे पर चढ़े तो वह टूट गया, कई नीचे जा गिरे। ब्लैक कमांडो ने वहां पहुंचकर मोर्चा संभाला। हेलीपैड पर जुटी भीड़, पुलिस के छूटे पसीने, भीड़ खदेड़ी। हेलीपैड पर बसपा सुप्रीमो और Akhilesh Yadav अलग अलग हेलीकॉप्टर से आए थे। दोनों के हेलीकॉप्टर उतरे तो उस ओर भीड़ भाग खड़ी हुई। भाषण समाप्ति के बाद वह दोनों जब अपने अपने हेलीकॉप्टर में बैठने को चले तो भीड़ ने वहां लगे सुरक्षा घेरे को भी तोड़ दिया। इससे पुलिस के हाथ पांव फूल गए। पुलिस ने हल्का बल प्रयोग कर वहां से भीड़ को खदेड़ा तो वे शांत हुए। होर्डिंग्स, बैनर, बलियों की हुई लूट। सपाई किला बचाने के लिए हुई मायावती और Akhilesh Yadav की जनसभा के बाद वहां पर लूट मच गई।
भीड़ में शामिल तमाम लोगों ने होर्डिंग्स, बैनर से लेकर बलियां तक उखाड़ लीं। ऐसी लूट मची जिसके हाथ जो सामान आया वह उसको लेकर भागता ही दिखाई दिया। उनके सामने टेंट वालों की भी एक नहीं चली। जाम से जूझता रहा दिल्ली हाईवे। जनसभा में भीड़ को लेकर पहुंचे वाहनों की वजह से उझानी से मुजरिया तक जाम की जद में दिल्ली हाईवे आ गया। हाईवे पर बेतरतीब तरीके से खड़े किए गए वाहन भी जाम की वजह बने। जनसभा के बाद जाम खुलवाने में ही पुलिस के हाथ पांव फूल गए। टाइमलाइन Akhilesh Yadav पहुंचे। दो कोलन पैंतालीस मिनट मायावती पहुंची। दो कोलन सैंतालीस मिनट मायावती का भाषण। दो कोलन अट्ठावन से तीन कोलन सैंतीस बजे तक Akhilesh Yadav का भाषण। तीन कोलन सैंतीस से तीन कोलन बावन तक। दूसरी बार फिर तार तार हुई भाजपाई मर्यादा। संत कबीर नगर। एक तरफ लोकसभा चुनाव को लेकर नामांकन की तिथि में महज दो दिन ही शेष रह गई है। इस दौरान भाजपा के संभावित उम्मीदवारों के नाम को लेकर कयास लगाने का दौर जारी था। इसी बीच दो माह के अंदर लगातार दूसरी बार भाजपा के अनुशासन और मर्यादा की धज्जियां उड़ने को लेकर अब अपनों के बीच ही युद्ध होने को लेकर चर्चाएं गर्म हो गई हैं। शनिवार को मेहदावल के जगदगुरु शंकराचार्य इंटर कॉलेज परिसर में भाजपा के युवा कार्यकर्ताओं का साइबर योद्धा सम्मेलन आयोजित किया गया था। इसमें सोशल मीडिया पर पार्टी की नीतियों के बारे में प्रभावी पक्ष रखने को लेकर कार्यकर्ताओं को प्रदेश अध्यक्ष द्वारा टिप्स दिया जाना था, पर शायद किसी को यह पता नहीं था कि आपसी खींचतान को लेकर यह कार्यक्रम ही सोशल मीडिया में पार्टी की किरकिरी का माध्यम बन जाएगा। हालांकि छह मार्च को जिला योजना समिति की बैठक के दौरान कलेक्ट्रेट सभागार में मेहदावल के विधायक और संत कबीर नगर के सांसद शरद त्रिपाठी के बीच हुए जूता कांड को लेकर इस कार्यक्रम को संवेदनशील माना जा रहा था। खास बात यह भी रही कि हंगामे के ठीक पाँच मिनट पहले पूर्व सांसद इंद्रजीत मिश्र ने मंच से अपने संबोधन को समाप्त करने के दौरान कार्यकर्ताओं को किसी व्यक्ति के पक्ष में नारे लगाने के बजाय सिर्फ भाजपा, योगी मोदी और राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह के पक्ष में नारे लगाने की बात कही थी। मंच पर जिलाध्यक्ष सितवान राय, पूर्व जिलाध्यक्ष रामललित चौधरी, श्यामकरण सिंह, पूर्व सांसद अष्टभुजा प्रसाद शुक्ल, खलीलाबाद के विधायक दिग्विजय नारायण उर्फ जय चौबे के साथ ही विभिन्न अनुषांगिक संगठनों के पदाधिकारी भी मौजूद रहे। इसी दौरान लगातार दूसरी बार हंगामे से भाजपा के अनुशासित पार्टी होने के दावा तार तार होता दिखा। तो दोस्तों, क्या आपके अनुसार सच में मायावती जी को देश का अगला प्रधानमंत्री होना चाहिए? मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए।